नमस्कार, आज हम बात करेंगे अरहर की लोकप्रिय किस्मों के बारे में। इसे अरहर, रेड ग्राम, तूर या pigeonpea आदि के नाम से जानते हैं। आइए शुरू करते हैं कम अवधि वाली किस्मों से। पहला है प्रभात। यह सबसे कम समय में पककर तैयार होने वाली किस्म है। यह लगभग 110 से 120 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसकी औसत उपज साढ़े पाँच क्विंटल प्रति एकड़ से अधिक है। इसके अलावा मानक भी है, किस्म है जो कम समय में पककर तैयार हो जाती है। दूसरी किस्म है यू पी ए एस एक सौ बीस। इसकी पकने की अवधि 120 से 125 दिन है तथा इसकी औसत उपज छः से आठ क्विंटल प्रति एकड़ है। तीसरी किस्म है ए एल पंद्रह। इसकी पकने की अवधि 130 से 140 दिन है तथा इसकी औसत उपज पाँच क्विंटल प्रति एकड़ से अधिक है। चौथी किस्म हमारी ए एल दो सौ एक है, जिसकी पकने की अवधि 135 से 145 दिन है तथा इसकी औसत उपज छः क्विंटल प्रति एकड़ से अधिक है। पांचवी किस्म है पी पी एच चार। इसकी पकने की अवधि 140 से 150 दिन तथा इसकी औसत उपज सात से आठ क्विंटल प्रति एकड़ है। अब बात करते हैं अरहर की मध्यम व दीर्घ अवधि की किस्मों के बारे में। पहला है पूसा अगेती। यह इसकी पकने की अवधि 150 से 160 दिन है तथा इसकी औसत उपज पाँच क्विंटल प्रति एकड़ है तथा इसका दाना मोटा होता है। इसके अलावा अन्य किस्में हैं जैसे Mukta, Bahar, T N A K P H इकतालीस जीरो एक, बीस बाईस, शारदा, बसंत, पारस। इनमें से मुक्ता उकठा यानी विल्ट प्रतिरोधी किस्म है। अब बात करते हैं अरहर की कुदरत तीन किस्म। कुदरत तीन किस्म पौधे यह पौधे यह अन्य किस्मों की तुलना में बड़ी आकार की होती है तथा अधिक शाखा युक्त पौधे होते हैं। यह ती, यह तीन या चार इससे भी अधिक वर्षों तक यह खेत में खड़ी रहती है तथा इनसे हर वर्ष फसल ली जाती है। इसकी उपज बीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है। आप सभी को पर्यावरण दिवस पर हार्दिक शुभकामनाएँ। धन्यवाद।